अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, गुड मॉर्निंग Safe City के साथ मैं हूं ज़ुबैर शारिक।
और मैं हूं ताहिरा अली।
क्या हाल चाल है आपका? खैरियत से हैं? तबीयत से ठीक है? ताहिरा, आपका क्या हाल है? ठीक है आप?
अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र।
ताहिरा, मुझे आप ये बताएं कि नाश्ता वगैरह तो आप आम तौर पे घर से करके आती हैं, तो अब घर से आपका ऑफिस तक का सफ़र तकरीबन आपको कितना टाइम लग जाता है? ट्रैफिक के क्या हालात जा रहे हैं और कोई ज़्यादा परेशानी तो नहीं आती ऑफिस आने में?
अ, नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है। और नाश्ते के लिए मैं ये भी बल्कि कहूँगी कि आप लोग सुबह नाश्ता करके आया करें, कम कर लें, ज़्यादा कर लें, लेकिन नाश्ता बहुत ज़रूरी होता है ताकि आप अपने डे का एक अच्छे तरीके से, भरपूर तरीके से एनर्जी के साथ उसका आगाज़ कर सकें। तो मैं तो कोशिश यही करती हूँ, बल्कि मोस्ट ऑफ the time मेरा नाश्ता कभी मतलब स्किप, कभी कभार ऐसा हो जाता है कि शायद स्किप हो जाए किसी वजह से, अदरवाइज़ ये होता है कि ज़्यादातर मैं अपना नाश्ता करके चाय पी के सेट पे बैठती हूँ ताकि फुल एनर्जी हो, माइंड फ्रेश हो, वो पेट में चूहे नहीं दौड़े हों, जल्दी नहीं हो मुझे किसी चीज़ की, तो मैं रिलैक्स होकर आपसे गपशप कर सकूँ, आपसे बातें कर सकूँ, इसलिए मैं फुल एनर्जेटिक होती हूँ।
अच्छा, ये भी एक बड़ी ये हाँ, ये भी बड़ी एक इम्पॉर्टेंट चीज़ है, ये हमारे नाज़रीन हाज़रीन को बताने वाली है और उनको ये समझना चाहिए कि नाश्ता करना क्या है। उसका इल्म होना बड़ा ज़रूरी है कि उन्होंने नाश्ता क्या करना है। बहुत सारी चीज़ों का लोगों को इल्म होता है लेकिन वो उसको अप्लाई नहीं कर पाते। तो इसी हवाले से हम ये एक बड़ी खूबसूरत कोटेशन भी है मौलाना रूमी की इल्म के हवाले से कि इल्म ये है कि आपको मालूम हो कि क्या कहना है। इल्म ये है कि आपको मालूम हो कि क्या कहना है, लेकिन हिकमत ये है कि आपको मालूम हो कि कब कहना है। तो क्या कहना है और कब कहना है, इसमें देखें कितनी खूबसूरत,
मतलब क्या खाना है और कब खाना है, ये भी एडजस्ट हो रहा है ना यहाँ पे।
कब खाना है एडजस्ट हो रहा है इसके अंदर। ये कितनी खूबसूरत सी कोटेशन है कि इल्म तो है आपको इस चीज़ का क्या कहना है, लेकिन हिकमत ये है कि आपको कब कहना है, माहौल क्या है, सिचुएशन क्या है, इर्द गिर्द आप किस तरह से बोलेंगे तो क्या रिएक्शन आएगा, ये सारी चीज़ें।
वो एक पंजाबी की भी कहावत है ना कि जो बोल ज़बानों निकल गया वो तीर कमानों निकल गया, क्योंकि गलत टाइम पे आपको बात कर देते हैं तो वो वर्ड्स आपके या वो सारी चीज़ें वापस नहीं आ पा, आ पाती।
हाँ जी, तो आपके जो अल्फाज हैं वो माहौल के मुताबिक, सिचुएशन के मुताबिक होने चाहिए ताकि उससे माहौल जो है वो खुशगवार रहे, ख़राब ना हो।
बिल्कुल।
तो इसके साथ हम चलते हैं अपने पहले सेगमेंट की तरफ, आज के अखबारात। तो ज़ाहिर हमारे नाज़रीन को बताएं हमारी पहली खबर क्या है।
पहली खबर हम अपने प्रोग्राम में डिस्कस करते करते हैं हमेशा से वेदर के हवाले से, मौसम के हवाले से। तो आपको, आप सब को ख़ुद भी अंदाज़ा हो रहा होगा कि गर्मी किस हद तक बढ़ चुकी है और सूरज सवा नेज़े पे तो नहीं कह कह सकते हम, लेकिन खा, खासी जो है वो गर्मी है और खासी गर्मी है।
उफ, बहुत ज़्यादा खासी गर्मी है।
हीट वेव का ख़दशा है। 21 मई से 27 मई के दौरान स्पेशली आपने एहतियात करनी है बहुत ज़्यादा। गैर ज़रूरी घर से बाहर निकलने से अवॉइड करें। अभी भी कभी ज़ाहिर है घर से निकलना पड़ता है, काम काज तो आपने करने हैं, लेकिन आप पानी अपना अपने साथ हमरा रखें, ओ आर एस वगैरह का इस्तेमाल करें, कोशिश करें कि कहीं आपको मसला हो रहा है तो फौरी तौर पर बैठ के, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता। जब कभी भी अक्सर ऐसा होता है ज़ुबैर की प्यास आपको महसूस होती है तो हम गटागट पानी पी जाते हैं पूरी की पूरी बॉटल, लेकिन ये ऐसा नहीं करना आपने आपने स्लोली ग्रेजुअली आहिस्ता आहिस्ता इंटेक करना है जब ज़्यादा आपको गर्मी महसूस हो रही है।
हम्म
एकदम से अगर आप पियेंगे तो वो भी रिएक्शन शो कर सकता है। तो आज के दिन लाहौर का एयर क्वालिटी इंडेक्स एक सौ अट्ठासी रहा, यानी वन डबल एट, बिल्कुल अनहेल्दी अनहेल्दी।
अनहेल्दी बहुत ज़्यादा, ये भी
और इसके साथ टेम्परेचर जो है वो आज मैक्सिमम 44 डिग्री पे जाने का इम्कान है।
टू मच।
और फिर वही बात, एहतियात करें, अपना ख्याल रखें, अपने प्यारों का ख्याल रखें।
गैर ज़रूरी सफ़र ना करें।
और अब चलेंगे जी अपनी अगली खबर की तरफ। ज़ुबैर से पूछते हैं कौन सी अगली खबर आपसे वो शेयर करेंगे।
अगली खबर हमारे पास गर्मी के हवाले से ही रिलेट कर रही है कि तलबा के लिए, ये तलबा के लिए अहम खबर है कि तालीमी इदारों में छुट्टियां जल्द देने का फ़ैसला कर लिया गया है।
ये मौसम की वजह से ही फैसला किया गया है,
मौसम की वजह से, गर्मी की वजह से उन्होंने कहा है कि हम नहीं चाहते, जो हमारे वज़ीर तालीम हैं हमारे राना सिकंदर साहब, राना सिकंदर हयात साहब, उनका ये कहना है कि मौसम की शिद्दत के बाईस बाईस मई से छुट्टियों का फ़ैसला किया गया है। इम्तिहानात के अलावा बाकी स्कूलों में बाईस मई से छुट्टियाँ दी जा रही हैं और
क्योंकि जहाँ एग्ज़ाम है ना उनको थोड़ी बहुत रिलैक्सेशन दी जाती है कि आपका शेड्यूल ऑलरेडी बना हुआ है तो आप उस पर एग्ज़ाम दे लें।
बिल्कुल। और और इसके साथ साथ हमारे वज़ीर तालीम का कहना है कि तलबा को मौसम की शिद्दत के असर से बचाना अव्वलीन तरजीह है। और इसी हवाले से सोशल मीडिया अकाउंट पर उन्होंने एक सर्वे कंडक्ट करवाया, जिस सर्वे के अंदर सात हज़ार से ज़ायद अफराद ने वज़ीर तालीम को पोस्ट पर राय का इजहार किया कि जी आपका ये जो सजेशन है, इनिशिएटिव है, बड़ा अच्छा है, छुट्टियाँ जल्दी हो जानी चाहिए। और छियानवे, हाँ वही मैं वही बताने लगा हूँ कि छियानवे छियानवे फ़ीसद वालदैन ने फौरी छुट्टियों का मुतालबा किया है कि वालदैन कहते हैं कि गर्मी बहुत ज़्यादा है, हमारे बच्चों का बुरा हाल हो जाएगा और सनस्ट्रोक हो सकता है, स्किन बर्न हो सकती है, तो जिस तरह गर्मी की शिद्दत बढ़ रही है तो जल्द से जल्द छुट्टियों का ऐलान किया जाए।
और इसमें उन्होंने पेरेंट्स से भी तो राय ली थी ना, पेरेंट्स से लाई थी, बिल्कुल बिल्कुल।
चलें।
और इसी हवाले से जो ऐलान कर दिया गया है तो अपने बच्चों को अब ये नहीं कि छुट्टियां हो गई हैं तो आप घुमाने फिराने के लिए बाहर ले जाएं, घर में ही उनको एक्टिव फिजिकल एक्टिविटीज़ में बच्चों को इन्वॉल्व करें, घर में बच्चों के साथ टाइम स्पेंड करें और कोशिश करें कि घर से बाहर कम से कम जाएं आप।
हम्म।
आगे हम शेयर करेंगे अपनी Punjab Safe Cities Authority की चौबीस घंटे की कारकर्दगी रिपोर्ट अपने नाज़रीन के साथ। बताएंगे कि Safe Cities Authority ने कल कल पूरे चौबीस घंटे में क्या परफॉर्मेंस थी उसकी। जी वन फाइव इमरजेंसी हेल्पलाइन पे जो पंजाब समेत लाहौर लाहौर समेत पंजाब भर से जो हमें कॉल्स मौसूल हुई हैं वो है जी सतहत्तर हज़ार पाँच सौ पाँच कॉल्स। और इसमें जो पुलिस की हेल्प रिक्वायर्ड थी इन कॉल्स में वो थी पाँच हज़ार सात सौ बत्तीस। इसके अलावा कुछ हेल्प की कॉल होती हैं, कुछ ट्रैफिक के हवाले से लोग पूछते हैं, और जी बड़ी तादाद होती है गैर ज़रूरी कॉल्स की, गैर मुतल्लिका कॉल्स की, उसको आप अवॉइड किया करें। आप देखें कि जो अदारे हैं वो आपके साथ कितना कोऑपरेट करते हैं, तो आपकी कोऑपरेशन भी हमें ज़रूरी है। आप भी हमारे साथ उतना ही तआवुन किया करें, गैर ज़रूरी कॉल ना किया करें, ताकि जिसको भी अगर हेल्प चाहिए तो वो उसको हेल्प प्रोवाइड करने में हमारी जानिब से कोई देर ना हो। इसी के साथ साथ जो हमारे वर्चुअल पेट्रोलिंग ऑफिसर्स हैं ट्वेंटी फोर बाई सेवन जो Safe City Safe City के आठ हज़ार के करीब जो कैमराज हैं उसके थ्रू शहर लाहौर की निगरानी करते हैं, सर्विलेंस करते हैं। उन्होंने कल गुज़िश्ता चौबीस घंटे में चार सौ अड़तालीस सस्पिशियस एक्टिविटीज़ जो मशकूक सरगर्मियाँ जिन्हें कहा जाता है उनकी निशानदेही की, जिसके बाद उस हवाले से सरगर्मी को देखते हुए उसके बाद पुलिस ने उस पर कार्रवाई की। और आगे चलेंगे, बात करेंगे विमेन सेफ्टी ऐप के हवाले से। PunjabPolice और Punjab Safe Cities Authority की मुश्तरका काविश। विमेन सेफ्टी ऐप पर टोटल तेईस ख़वातीन को मदद फराहम की गई, उन्होंने हमसे हेल्प ली। आपसे भी गुजारिश है इस ऐप को ज़रूर इंस्टॉल करें। बीइंग अ वुमन मैं समझती हूँ कि तमाम ख़वातीन के पास इस एप्लीकेशन का होना बहुत ज़रूरी है, तो आप सब इसको ज़रूर इंस्टॉल करें। इसके बाद आगे चलेंगे, आपको बताएंगे इलेक्ट्रॉनिक डाटा एनालिसिस सेंटर के बारे में, जो हमारा ई डेक सेल है, जहाँ पे आपके साथ खुदा ना खास्ता कोई भी हादसा रोनुमा हो जाता है और आप पूछते हैं कि जी हमें Safe City कैमरास को देखना है, उसका प्लेबैक देखना है, तो यहाँ आप तशरीफ़ ला सकते हैं, लेकिन अकेले नहीं आना, आपने अपने इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर और अपने एफ आई आर के साथ यहाँ पे तशरीफ़ लाना है। ट्वेंटी फोर बाई सेवन हफ्ते में सातों दिन आपके लिए हम यहाँ अवेलेबल हैं। तो कल गुज़िश्ता चौबीस घंटे में सात केसेस में पुलिस को एविडेंस प्रोवाइड किया गया। इसी के साथ जुबैर हम, हम ये भी बताते हैं हमारी जो सर्विस है क्राइम स्टॉपर सर्विस, इस हवाले से तो हमारे नाज़रीन को बताएं कि सर्विस क्या है, किस तरह से ये आपके लिए हमने बनाई है। बिल्कुल
जी, thank you very much Tahira. Crime stopper service के बारे में मैं आपको बताता चलूँ, ये Punjab Safe Cities Authority का नया इनिशिएटिव है PunjabPolice के तआवुन से, और हमारी सी एम साहिबा मरियम नवाज़ शरीफ का इसमें बड़ा कलीदी किरदार है। उनको ये सारी इसके बारे में ब्रीफिंग दी गई, उसके साथ साथ इसको इनिशिएट किया गया। मुख्तलिफ यूनिवर्सिटीज़ में सेमिनार कंडक्ट हो रहे हैं, स्टूडेंट्स को बताया जा रहा है क्राइम स्टॉपर सर्विस के बारे में। तो क्राइम स्टॉपर सर्विस ये है कि आप अपनी इंफॉर्मेशन, जुर्म की इंफॉर्मेशन, लेकिन संगीन जुराइम नहीं, एमरजेंसी की सूरत में फिर आपको बताता चलूँ कि आपने वन फाइव ही डायल करना है। इसमें अगर आप देख रहे हैं पानी चोरी, बिजली चोरी, गैस चोरी, पतंगबाजी, जुआ, सेक्सुअल हरासमेंट, इस तरह के क्राइम्स अगर आप देख रहे हैं आपकी आंखों के सामने रूनुमा हो रहे हैं, तो आपने क्राइम स्टॉपर्स नंबर यानी कि zero double three seven two double three two four eight nine पे कॉल करके इतला देनी है। इससे आपकी आइडेंटिटी बिल्कुल डिस्क्लोज नहीं होगी। सबसे खूबसूरत बात इस सर्विस की ये है कि बहुत सारे लोगों को ये तहफ़्फ़ुज़ रहता है कि हम आ, हमारा कहीं नाम ना आ जाए, हमने मोहल्ले में रहना है, हमारे साथ कोई दुश्मनी ना पाल ले, हमारी मोहल्लेदारी है, हम इंफॉर्मेशन देना चाहते हैं लेकिन दे नहीं पा रहे, मसले मसाइल, हाँ हम क्यों इसमें इन्वॉल्व हों, हम क्यों बिला वजह हीरो बनने की कोशिश करें, लोग इस तरह की आ, सोच अपने जहन में रखते हैं।
क्योंकि लोग समझते हैं ना कि हमारा मसला नहीं है तो हम क्यों इसमें इन्वॉल्व हों। बिल्कुल
लेकिन क्राइम स्टॉपर सर्विस का आगाज़ इनिशिएट ही इस आ, सोच से किया गया है कि इस पर इतला करने वाले शख्स की आइडेंटिटी डिस्क्लोज नहीं होगी।
नहीं होगी, बिल्कुल
और उसके साथ साथ आप हमारे जो Safe City की वेबसाइट है W W W dot P S C A dot G O dot P K पर जाके, क्राइम स्टॉपर्स के पोर्टल पर जाके वीडियो एविडेंस और पिक्चर्स भी शेयर कर सकते हैं। लेकिन एंड में मैं आपको बताता चलूं कि एमरजेंसी के लिए आपने वन फाइव ही डायल करना है। ये सिर्फ और सिर्फ उन जराइम की इतला देने के लिए है जो कि जिस तरह मैंने आपको बताया, बिजली चोरी, पानी चोरी, पतंगबाजी, गैम्बलिंग, इन तरह के जराइम की एमरजेंसी के लिए आपने वन फाइव ही डायल करना है।
बिल्कुल।
तो हमारी अगली खबर ये है, हमारी अगली खबर हम अपने प्लेटफॉर्म से डेली बेसिस पे गज़ा के हवाले से खबर शेयर करते हैं।
वहाँ जो इसराइल का जुल्म और बरबरीत जारी है। इसके साथ साथ मैं बताता चलूँ कि रिहायशी इलाकों पर इसराइल की बमबारी छियासी फ़लस्तीन शहीद हो चुके हैं। अब तक तकरीबन चौंतीस हज़ार से ज़्यादा जो वहाँ पे शहदा हो चुके हैं, शहादतों की तादाद हो चुकी है, जिसमें सबसे ज़्यादा बच्चे और ख़वातीन शामिल हैं। और मैं ये अपने प्लेटफॉर्म से डेली बेसिस पे कहता हूँ, मेरी कॉलीग डेली बेसिस पे कहती हैं, इल्तिजा करते हैं कि ये जुल्म और बरबरीत का जो सफ़र है ये अब रुक जाना चाहिए। हम आलमी इदारों से, अमन के इदारों से ये रिक्वेस्ट करते हैं, ये दरख्वास्त करते हैं कि बहुत हो गया, बहुत जुल्म हो गया, अब ये जुल्म रुक जाना चाहिए।
और आप सबसे भी अपील है कि आप लोग भी अपना रोल इस हवाले से प्ले करें, जिस हद तक आप कर सकते हैं, अपनी आवाज़ को बुलंद करें। देख रहे हैं कि गुजरते वक्त के साथ साथ हमारी आवाज़ें भी कम होती जा रही हैं। जो पहले से एक लोगों में गर्मा गर्मी थी इस हवाले से, वो वक्त गुजरते वक्त के साथ साथ शायद सब लोग मसरूफ़ होते जा रहे हैं। इस हवाले से इतना ज़्यादा आप लोग फीडबैक नहीं देते, लेकिन वो दें, अपनी आवाज़ को बुलंद करें। जो जितनी भी आप हेल्प कर सकते हैं थ्रू बहुत से अदारे हैं जो उनको एड भी प्रोवाइड करते हैं, जो आप समझते हैं बेहतर तरीके से वो अपना रोल प्ले करें। और ये था जी हमारा सेगमेंट। अब टाइम हो जाता है एक छोटी सी ब्रेक का, आपने रहना हमारे साथ। Welcome back नाजरीन, आप देख रहे हैं जी Good Morning Safe City. और जुबैर, आज इस अपने सेगमेंट पे हम Punjab Safe Cities Authority के हवाले से कुछ बात करेंगे, आपको कुछ वीडियोस के बारे में बताएंगे। आपको हमेशा बताते रहते हैं कि क्या किस तरह से Safe Cities Authority आपके लिए 24/7 यहाँ पे हमारे जो वर्चुअल पेट्रोलिंग ऑफिसर्स हैं वो मौजूद हैं, तीनों शिफ्टों में यहाँ पे काम जारी है। Safe Cities Authority के 8000 के करीब जो कैमराज हैं उनके थ्रू आपको आपको देखा जा रहा है, कोई भी मशकूक सरगर्मी है उसको देखा जाता है। वन फाइव पे कोई कॉल आप करते हैं उसको भी ट्रेस किया जाता है यहाँ कैमरास की बदौलत। इसी के साथ साथ आपको पता है कि जी इलेक्ट्रॉनिक डाटा एनालिसिस सेल जो हमारा ई डैक सेल है, वहाँ पे कोई इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर के हमरा आप आ सकते हैं। आपके साथ कोई भी नागहानी सूरत हाल पेश हो जा आ, आ जाती है, कोई भी इंसिडेंट अगर पेश आ जाता है तो उस हवाले से प्ले बैक भी देखा जाता है। इसी के साथ साथ Safe Cities Authority जो भी नागहानी सूरत हाल या सिचुएशन को ऐसे पैटर्न चल रहा हो, कुछ क्राइम चल रहे हों, उस हवाले से अवेयरनेस की जो आगाही वीडियोज़ है वो भी यहाँ पे बनती हैं, Safe Cities Authority के प्लेटफॉर्म्स पे लगती हैं, जो social media प्लेटफॉर्म्स हैं उस पर आपकी तरफ से हमें बहुत अच्छा रिस्पॉन्स मिलता है। आज ऐसी एक स्टोरी आपसे हम डिस्कस करेंगे, लेकिन उससे पहले आपको दिखाते
शाहराहों पर पेश आने वाले बाज़ हादसात हादसे नहीं बल्कि प्री प्लान एक्टिविटी होते हैं, जैसा कि ये हादसा आप देख रहे हैं। Safe City कैमरों में अक्सबंद ये हादसा एक सोची समझी वारदात है। बज़ाहिर नज़र आ रहा है कि एक मोटरसाइकिल सवार सिग्नल पर खड़ी कार को पीछे से टक्कर मारता है। खुशकिस्मती से मोटरसाइकिल सवार और कार में सवार अफराद महफूज रहते हैं, मगर टक्कर मारने का मकसद कार सवारों को गाड़ी से बाहर निकालने का एक प्री प्लान्ड हरबा है। जैसे ही मोटर कार सवार बाहर निकलते हैं तो मोटरसाइकिल सवार दाएं बाएं रश कम होने का फायदा उठाता है और पिस्टल से फायरिंग करके लूटने की कोशिश करता है। जो ही मोटरसाइकिल सवार डाकू फायर करता है, करीब ही गश्त पर मामूर डॉल्फिन एहलकार मौका पर पहुंचते हैं। शहरियों को लूटने वाला ये मोटरसाइकिल सवार पुलिस को आता देखकर जाए वकुआ से फरार होने की कोशिश करता है।
पुलिस ने डाकू का ताकुब किया और थोड़ी ही दूर जाकर काबू करके हिरासत में ले लिया। वर्चुअल पेट्रोलिंग ऑफिसर ने ज़ाहिरन हादसा जबकि हकीकतन लूटने की इस वारदात का बारीक बीनी से Safe City कैमरों की मदद से जायजा लिया तो ये हकीकत आश्कार हुई कि मोटरसाइकिल सवार सुबह से शिकार की ताक में मखसूस रोड पर कभी ऑटो रिक्शे से टकराने तो कभी रोड पर मौजूद दूसरे मोटरसाइकिल सवार को रोकने की कोशिश करता है। इसी सिग्नल पर वारदात से कबल मोटरसाइकिल सवार ने एक दूसरी गाड़ी को लूटने की नीयत से जायजा लिया, मगर जब तसल्ली ना हुई कि उसमें लूटने वाला कुछ नहीं तो चलता बना। ये मनाजर भी Safe City कैमरों ने रिकॉर्ड किए। पुलिस के रिकॉर्ड चेक करने पर पता चला कि मुलजिम मुतअद्दिद संगीन वारदातों में मतलूब और रिकॉर्ड याफ्ता है। पुलिस ने मुकदमा दर्ज करते हुए तफ्तीश का आगाज़ कर दिया है। शहरियों से दरख्वास्त है, दौरान सफ़र या सिग्नल पर कोई आपकी गाड़ी को हिट करे तो सुनसान रोड पर गाड़ी से बाहर हरगिज़ ना निकलें। ये कोई सोची समझी लूटने की कार्रवाई हो सकती है, लिहाजा ऐसी मशकूक घड़ी में पुलिस मदद हासिल करने के लिए वन फाइव पर इतला दें। PunjabPolice और Safe City आपकी हिफाजत के लिए हर दम कोशां।
जी नाज़रीन, जैसा कि आपने देखा इस वीडियो को, इस वीडियो को मैं आपको ये बताता चलूँ कि लाखों लोग अब तक देख चुके हैं और इस वीडियो में बड़ी टेक्निकलिटीज़ हैं। आपने देखा होगा कि किस तरह से मुजरिम मोटरसाइकिल सवार पीछे से आया और आकर उसने गाड़ी को हिट किया बाकायदगी से, और हिट करके ये प्रिटेंड किया उसने कि वो शायद उसने जानबूझकर गाड़ी को हिट नहीं किया।
बिल्कुल।
जो गाड़ी में बैठे हुए थे लोग उनको ये एज्यूम करवाया कि ये एक हादसा है, लेकिन ये हादसा नहीं था, ये एक प्री प्लान एक साजिश थी जुर्म करने की। तो उस इस हिट करने की वजह से वो गाड़ी वाले उस गाड़ी से बाहर निकले। ज़ाहिर सी बात है, ज़ाहिर सी बात ज़ाहिर सी बात है, आमतौर पे अगर हम सिग्नल्स पे होंगे या किसी जगह पे भी होंगे तो एक मोटरसाइकिल सवार या कोई भी किसी चीज़ को आगे हिट करेगा तो जो उस सवा उस सवारी का मालिक होगा, वो गाड़ी हो, ट्रक हो, जो भी हो, तो वो नीचे ज़रूर उतरेगा देखने के लिए कि हमारा नुकसान कितना हुआ है।
ज़ाहिर है उनकी गाड़ी को नुकसान नुकसान हुआ बिल्कुल। बिल्कुल।
तो वो यही चाहता था, यही उसकी सोच थी, यही उसकी प्लानिंग थी कि वो गाड़ी में बैठे लोग जो शख्स हैं वो बाहर निकलें और फिर वो अपनी कार्रवाई स्टार्ट करें। जैसे ही ताहिरा वो लोग बाहर निकले हैं, जिस तरह अभी हमारे नाजरीन ने वीडियो में देखा, तो उसने उनको अपनी बातों में उलझाना शुरू कर दिया। स्टार्ट में तो उसने ये कहा कि मैं माजरत चाहता हूँ कि गलती से हिट हो गया, मतलब कि उसने बातों में उसको उलझाया। जब उस और हाँ उसने फायर फायर उसने बाद में किया, पहले उसने पूरा माहौल बनाया ना, पहले उसने पूरी सिचुएशन बनाई कि रियलाइज़ करवाया गलती से हो गया।
और फिर फायर भी किया। हम्म। मतलब उनको ये रियलाइज़ कराया ना कि जी गलती से हो गया, मेरे से नहीं हुआ, जिस तरह से अक्सर इंसिडेंट के बाद लोग करते हैं।
हाँ जी, अक्सर लोग कहते हैं, इंसिडेंट होते हैं कि माजरत चाहता हूँ, गलती से हो गया, जानबूझ के नहीं हुआ, लेकिन उसकी इंटेंशन कुछ और ही थी। फिर जैसे जैसे वो गुफ्तगू में इन्वॉल्व होता गया तो उसकी जो हाँ कम है और उसने कहा कि अभी मौका ठीक है, तो उसने फौरी तौर पे जो गन उसके पास थी वो उसने निकाली और ज़मीन पे उसने एक फ़ायर किया और खौफ व हरास का उसने माहौल क्रिएट कर दिया और गाड़ी से निकलने वाले शख्स को ये कहने लगा कि जो कुछ भी है तुम्हारे पास वो निकाल दो।
जब उसने देखा कि आसपास लोगों की तादाद कम है, बिल्कुल। बिल्कुल।
तो ताहिरा खुशकिस्मती ये थी कि उसी दौरान ही हमारी पुलिस फोर्स उस जगह पे गश्त कर रही थी, पेट्रोलिंग कर रही थी। जैसे ही उन्होंने फायर की आवाज़ सुनी तो वो फ़ौरन मौका पे पहुंच गई। जैसे
ये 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 देखिए जो हमारी पेट्रोलिंग फोर्स है, डॉल्फिन फोर्स है, जब रोड्स पे मौजूद होती है तो इससे देखें कितना फ़ायदा हो जाता है कि अभी कॉल करने की भी ज़रूरत नहीं पेश आई और डॉल्फिन फोर्स वहाँ सिग्नल पे सिग्नल पे हुआ ना ये सारा वाक़या और सिग्नल पे वो मौजूद थी जिस तरह से आप सबने देखा वीडियो में और फौरी तौर पे उन्होंने इस चीज़ को रिएक्शन देते हुए फायर भी किया और बिल्कुल चेज़ किया उसको।
कितना फ़ायदा होता है, बिल्कुल। बिल्कुल। हाँ जी, बिल्कुल सिग्नल पे हुआ। फौरी तौर हाँ फौरी तौर पे वो मौके मौके पे पहुंची और मौके पे पहुंचकर जैसे ही डॉल्फिन को उसने देखा, उसने कहा जी ये तो पुलिस आ गई है। उसने फौरी तौर पे अपनी मोटरसाइकिल स्टार्ट की और वो वन वे की तरफ भागा। एक होता है डायरेक्शन है कि ट्रैफिक प्रॉपरली जा रही है, उसको जाना दूसरी तरफ था, वो वन वे भागा अपनी जान बचाने के लिए। तो डॉल्फिन के हमारे दो जवान ने, ने उनका ताकुब किया और इसी दौरान फायरिंग का तबादला हुआ और एक मौके पे जाकर, क्योंकि वो जिस बाइक पर था, अफसोस की बात ये है, उसके लिए अफसोस की बात थी कि जो हमारे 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 पास एक खुशाइन बात थी कि उसकी बाइक की रफ्तार इतनी तेज़ ना थी, जिसकी वजह से डॉल्फिन के पास जो मोटरसाइकिलें हैं, थैंक्स टू पंजाब गवर्नमेंट की इनको अच्छी मोटरसाइकिल्स दी हुई हैं जो कि ताकुब कर सकें और इतनी अच्छी ट्रेनिंग हुई हुई है कि उनका ताकुब करके बड़ी बहादुरी और निडरी से उन्होंने उस मोटरसाइकिल सवार को जाकर अपने शिकंजे में ले लिया।
हमारे लिए तो खुश बात है, बिल्कुल। और इनकी इतनी अच्छी ट्रेनिंग हुई हुई है, बिल्कुल। अच्छा, और जब पैटर्न भी चेक किया गया, यहाँ पे Punjab Safe Cities Authority के वर्चुअल पेट्रोलिंग ऑफिसर जो ट्वेंटी फोर बाई सेवन यहाँ पे इन तमाम एक्टिविटीज़ पर नज़र रखे हुए हैं, जब उन्होंने उसका उसको बैक ट्रेस किया, उस पूरा पैटर्न चेक किया तो पता चला कि वो शख्स तो सुबह से ही इस काम में इसके लिए निकला हुआ था, इस काम के लिए, और उसका पर्पज़ ये था कि किसी न किसी मोटरसाइकिल को, गाड़ी को हिट करे और इसी तरह से उनसे चीज़ें बटोरे। तो इसी सिग्नल पर वो पहले भी आया, जैसे आपने वीडियो में देखा कि पहले आया, उसने देखा एक गाड़ी, उसको हिट करने की कोशिश की, लेकिन उसको लगा कि ये कोई तगड़ी असामी नहीं है और वापस चला गया और फिर दोबारा से आया।
और बिल्कुल और बिल्कुल।
और ये एक अच्छी चीज़ थी कि उस उसको उसने पकड़े भी जाना था, हमारे फोर्सेस ने वहाँ आना भी था। तो ये आ, बिल्कुल
और इसके साथ साथ मैं नाज़रीन को ये बताता चलूँ कि ये शख्स पहले भी मुतअद्दिद वारदातों में इन्वॉल्व था दायरा, बहुत सारी इस तरह की वारदात कर चुका हुआ था।
बिल्कुल
लेकिन वो एक बात होती है ना कि बुराई जितनी मर्ज़ी बड़ी क्यों ना हो जाए, एक ना एक दिन वो अच्छाई गालिब आ जाती है और एक दिन एक ना एक दिन उस बुराई को मुंह की खानी पड़ती है।
अच्छाई गालिब आ जाती है उससे ऊपर। और thanks to safe city cameras के जो लाहौर, शहर लाहौर में हर जगह पे मेन शाहराहों पे पॉइंट्स पे मौजूद हैं। अच्छा, ये जो वीडियो बनाई गई इसका पर्पज़ ये था कि आपको बताया जाए कि इस किस्म की एक्टिविटीज़ होती हैं। अगर कहीं आप सिग्नल पे खड़े हैं तो कोई पीछे आप, आप पीछे से आपकी गाड़ी को या बाइक को, कोई भी आपकी गाड़ी है, व्हीकल है, उसको हिट करता है तो ज़रूरी नहीं कि वो हादसा हो। अगर आप किसी सुनसान जगह पर हैं तो आप खुद ना उतरें, आप इमीडिएटली वन फाइव पर कॉल करें, पुलिस को इतला दें ताकि पुलिस मौका पर पहुँचे।
बहुत इंपॉर्टेंट बात है ये, बहुत हम्म, ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है।
ये आगाही वीडियो आपको इसीलिए दिखाई गई, बताई भी गई है, हमने शेयर भी की और फिर आपकी तरफ से इतना अच्छा और पॉजिटिव रिस्पांस हमें मिला कि अब तक लाखों, जैसे ज़ुबैर ने बताया कि लाखों की तादाद में लोग इसको प्ले कर चुके हैं, इसको देख चुके हैं और साथ ही साथ इतने खूबसूरत आपकी तरफ से कमेंट्स जो आ रहे हैं, आप अप्रिशिएट कर रहे हैं।
और और हमारा और हमारा आपको बताने का मकसद भी यही था, इस वीडियो को दिखाने का मकसद भी ये था कि आपको आगाही मिल सके।
बिल्कुल
जिस तरह से भी ताहिरा ने कहा कि अगर आप ऐसी किसी जगह पे मौजूद हैं, पीछे से किसी ने आपको आगे टक्कर मारी है, और याद रखें कि वो सुनसान जगह है, वहाँ लोगों की इतनी आमदोरफ्त नहीं है, ट्रैफिक का इतना आना जाना नहीं है, तो कोशिश करें कि आप अपनी गाड़ी से बाहर ना निकलें। पहले आप वन फाइव पे इतला करें, वन फाइव पे कॉल करें, फिर उसके बाद मामलात की संजीदगी और मामलात की नौइयत को देख के कदम उठाएं। और इसके साथ साथ जैसा ताहिरा कह रही थी कि इस वीडियो को हमने जब ऑन एयर किया, जब इसको हमने अपलोड किया, हमारे नाजरीन ने देखा और इसको लाखों की तादाद में व्यूज़ मिले, तो उसमें बहुत सारे लोगों ने अच्छे कमेंट्स किए, दुआएँ दी। कुछ कमेंट्स मैं आपसे शेयर करूँगा और कुछ कमेंट मेरी कॉलीग, फेलो कॉलीग आपसे शेयर करेंगी। तो पहला कमेंट है जी सैयद अहले शाह का। सैयद अहले शाह कहते हैं जी अल्हम्दुलिल्लाह हमें Safe City पर हंड्रेड परसेंट यानी सौ फीसद यकीन है और बहुत ही बेहतरीन काम सर अंजाम दे रहे हैं। दूसरा कमेंट शाहिद नियाज़ी साहब कहते हैं माशाल्लाह माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वेरी नाइस। मोहम्मद अबू बकर कहते हैं Safe City जिंदाबाद। अब ताहिरा नेक्स्ट कमेंट्स आप बताएं किन किन ने क्या क्या कहा है।
बिल्कुल जी, जिस तरह के आपके पॉजिटिव कमेंट आते हैं, आप अप्रिशिएट करते हैं, हमें बहुत अच्छा लगता है। ये अप्रिसिएशन बहुत ज़रूरी होती है। हम अपने प्रोग्राम में हमेशा आपसे ये कहते हैं कि कमेंट ज़रूर किया करें, हमारी कुछ खामियां हैं, गलतियां हैं, वो भी आप हमें बताया करें। जैसे हम आप पे नज़र रखे हुए, आप भी हम पे नज़र रखें, हमें गाइड करें। तो इसी के साथ साथ जी अगला कमेंट भी आपसे शेयर करते हैं कि फरीद गुलाम साहब ने कहा जी PunjabPolice जिंदाबाद, और बाकी जी जिंदाबाद। इसके बाद आगे अदील मोहम्मद साहब का कहना था कि जी माशाअल्लाह अल्लाह ताला सलामत रखे। मोहम्मद ज़ुबैर का कहना था जी गुड जॉब, अल्लाह पाक आप सबकी हिफाजत फरमाए, आप सबकी भी हिफाजत फरमाए। उसके बाद ही नसर अली क्या कह रहे हैं ज़ुबैर बताएं।
नसर अली ने कहा कि I love my Pakistan police. जी हम सबको अपनी पुलिस से, अपनी LawEnforcement एजेंसी से बहुत प्यार है और हमें भी प्यार है।
और हमें भी आपसे प्यार है।
और इसी बात पे हम अपनी तमाम LawEnforcement एजेंसीज जो ट्वेंटी फोर बाई सेवन आपकी खिदमत के लिए कोशां हैं उनको सैल्यूट पेश करते हैं।
बिल्कुल
और उसके साथ साथ एक हमारे हैं जी वट्टू वर्ल्ड काउंसिल, ये इन्होंने <laughs> नाम भी बड़ा बड़ा यूनिक नाम रखा है।
खूबसूरत नाम है, बड़ा यूनिक नाम है।
इन्होंने कहा जी माशाल्लाह हयाती होवे, हयाती होवे, पंजाबी च उन्होंने क्या हयाती हो मतलब कि सब ठीक रहे, एवरीथिंग विल बी फाइन। उन्होंने कहने का मकसद ये था कि सब ठीक रहे। उसके बाद मोहम्मद सुहेल साहब कहते हैं ज़बरदस्त, बहुत खूब। और उसके साथ साथ अब्दुल सत्तार साहब कहते हैं पुलिस हर तरह से अवाम की हिफाजत की कोशिश करती है, अप्रिशिएटेड। और उसके बाद जो जो कमेंट्स रह गए हैं वो ताहिरा आप हमारे नाज़रीन से शेयर करें।
कमेंट्स तो बहुत ज़्यादा है, मेरा दिल चाह रहा है कि आपसे शेयर करूं और शेयर भी, हाँ इतने ज़्यादा कमेंट शेयर नहीं कर सकते, इसीलिए आपको बता रहे हैं कि आप हमें आपके कमेंट से कितनी खुशी होती है कि आप अप्रिशिएट करते हैं हमारे काम को।
वैसे नहीं कर सकते इतने ज़्यादा, हम बहुत ज़्यादा कमेंट्स हैं, कुछ निकाल के लाए हैं आप लोगों के लिए।
और इसी तरह से अप्रिशिएट करते भी रहें। आगे कुछ और कमेंट आपसे शेयर करते हैं। अली रज़ा का कहना था जी अल्लाह पाक आपको सलामत रखे, अपनी हिफ्ज़ अमान में रखे। मियाँ हसनैन एडवोकेट, एडवोकेट साहब ने भी कमेंट किया है।
जी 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 जी
इनका कहना था जी Safe City कैमरास का कितना फ़ायदा है। तो बाकी जी क्या फ़ायदा बहुत ज़्यादा है, लेकिन आपने हम पे ट्रस्ट भी करना है। जैसे हम जिक्र कर रहे थे, हम बात कर रहे थे कि कोई भी ऐसी सूरत हाल हो जाती है तो आपने इमीडिएटली वन फाइव पे पुलिस को इतला देनी है।
बिल्कुल।
बहुत सारे सोर्सेज हैं, जैसे फ़ीमेल के लिए वुमेन सेफ्टी ऐप है, उस ऐप को आप ज़रूर इंस्टॉल करें। अगर आपको अपने एड्रेस के बारे में नहीं पता तो इस ऐप का सबसे बेहतरीन फीचर ये है कि आप चैट पे जब एक मैसेज सेंड करती हैं आपकी एग्जैक्ट लोकेशन हमारे पास आ जाती है। हम पे ट्रस्ट करें, अदारों पे ट्रस्ट करें, कानून को खुद हाथ में मत लें। और ये स्टोरीज़ बताने का पर्पज़ भी ये होता है कि आपको पता चले किस तरह से ये अदारे आपके लिए काम कर रहे हैं।
और उसके साथ साथ आपको आगाही देने का मकसद भी है कि इस तरह का कोई भी हादसा हो हमारे शहर में, हमारे इर्द गिर्द में, तो आपने वन फाइव पे ज़रूर इतला करनी है और ख़ुद भी मोहतात रहना है।
बिल्कुल।
तो ये था हमारा सेकंड सेगमेंट। अब हमें लेना है एक ब्रेक, उसके बाद हम आपसे नेक्स्ट सेगमेंट में मिलते हैं। Stay with us. Welcome back नाज़रीन, गुड मॉर्निंग Safe City में एक दफ़ा फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। और हमेशा की तरह हम बहुत ही मेहनत से दुनिया भर से दिलचस्प अजीब खबरें अब <laughs> जी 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 दुनिया भर का चक्कर लगा के और ख़ुद चकरा के आप लोगों के लिए दिलचस्प अजीब खबरें लेकर आते हैं।
दुनिया भर का चक्कर लगा के, मैं चक्कर तो नहीं लगा लिया सुबह सुबह आपने कहीं।
सर्च करते हैं कि हम कोई नई खबर हर रोज़ अपने नाजरीन हाजरीन से शेयर करें। और ताहिरा, आज मैं आपसे एक डेफिनेटली ये एक इंटरेस्टिंग खबर लेकर आया हूँ, लेकिन उससे पहले आप मुझे हमेशा इम्तिहान में डालती हैं, तो अब मैं आपको इम्तिहान में डालूंगा। मुझे हाँ जी, आज इनकी बारी है बिल्कुल।
ले भाई नाज़रीन, आज मेरी बारी है।
तो मुझे आप ये बताएं कि आपको पता है कि इंसान एक मिनट में कितनी दफ़ा सांस लेता है?
एक मिनट में कितना मैं सांस लेता है?
एक मिनट में। फिर मैं उससे आगे बढ़ूंगा ना।
एक मिनट का टाइम स्टार्ट करके काउंट करना शुरू कर दूँ मेरे ख्याल है कि एक मिनट में कितनी दफ़ा हम सांस लेते हैं।
काउंट करना शुरू करें फिर आप कितनी दफ़ा सांस लेते हैं?
आ, मतलब बहुत दफ़ा।
Oh, very nice answer.
<laughs> बहुत ज़्यादा दफ़ा, इतनी ज़्यादा दफ़ा कि मैं काउंट भी नहीं कर सकती।
Very nice answer. Uh, very nice and very smart answer by Miss Tahira.
<laughs>
I really appreciate that. तो मैं ये आपको बताता चलूँ ताहिरा कि हम एक मिनट में एक एवरेज के अगर लगाई जाए जो कैलकुलेशंस हुई हैं, हम सोलह मरतबा सांस लेते हैं एक मिनट में।
एक मिनट में।
और उसके साथ साथ अब मुझे आप ये बताएं कैलकुलेट करके मल्टीप्लाई करके, हमारी नॉर्मली जो नींद होती है रात की वो आठ घंटे की तो होती है ना, जो हमारे मेडिकल डॉक्टर्स कहते हैं कि आठ घंटे सोना बड़ा ज़रूरी है हेल्दी के लिए, हेल्थ के लिए और अच्छी नशोनुमा के लिए।
हम्म बिल्कुल।
तो अब मुझे बताएं कि फिर एक रात की नींद में मल्टीप्लाई करके बताएं कि हम कितनी दफ़ा सांस लेते हैं।
ये होगा कोई more than six thousand.
More than six thousand, मतलब तो तुक्का लगा दिया, ठीक है, कोई फिगर तो बताएं कैसी बस।
More than six thousand, but ठीक है, अपने सुबह सुबह कैलकुलेशन करने बैठ।
नहीं नहीं, छः हज़ार से ज़्यादा तो फिर बहुत दफ़ा बीस हज़ार भी हो सकता है, पच्चीस हज़ार भी हो सकता है। चले ठीक है, कोई बात नहीं, हम सस्पेंस ज़्यादा क्रिएट नहीं करते। तो हम एक आठ घंटे की नींद में जो नॉर्मली हम रात को लेते हैं उसमें नाजरीन हम सात हज़ार छः सौ अस्सी दफ़ा सांस लेते हैं।
अच्छा,
जी, आठ घंटे की नींद में। इसी तरह से अगर आपने कैलकुलेट करना है कि हमने दिन में कितनी दफ़ा सांस लिया नॉर्मली, अगर एक नॉर्मल ह्यूमन बॉडी है तो इसको आप पर मिनट के हिसाब से मल्टीप्लाई कर लें। पर मिनट हम सोलह दफ़ा सांस लेते हैं, आठ घंटे की नींद में हम सात हज़ार छः सौ अस्सी मरतबा सांस लेते हैं।
मतलब कहीं अगर आपको कोई क्वेश्चन आ जाए तो आपको पता हो कि ज़ुबैर ने आपको मॉर्निंग शो में बताया था, तो आप जब तुक्के लगा रहे होते हैं ना तो कहीं ना कहीं आपके जहन में आएगा हाँ वो सात हज़ार कुछ करके एक फिगर था,
पता हो, जहन में होगा सात हज़ार कुछ करके फिगर था, तो ये फिगर वही वाला फिगर था जो जुबैर ने मॉर्निंग शो में बताया था और आपने सुना था।
बताया था।
तो हमारी अगली खबर क्या है ताहिरा दिलचस्पो जी?
अगली खबर है जी, बड़ी एक इंटरेस्टिंग सी खबर है कि बहुत से लोगों को शौक़ होता है, बड़े डिफरेंट डिफरेंट से लोगों को शौक़ होते हैं।
हम्म
कुछ लोगों को कलेक्शन का, जैसे मैं बचपन बचपन से अब तक मेरी कोशिश होती है कि मैं कहीं भी जाऊँ तो मैं डिफरेंट किस्म के स्टोन्स कलेक्ट करती हूँ, घूमने फिरने जाऊँ तो वहाँ से पत्थर उठा लेती हूँ ना, अपने अपने शौक़ होते हैं।
बिल्कुल। अच्छा,
आपको क्या शौक़ है? डिफरेंट सा एक शौक़ जो एक होता है, यूनिक शौक़।
मुझे मुझे जो बिल्कुल बिल्कुल यूनिक जो शौक़ है, आ, बहुत सारे तो मेरे वैसे शौक़ हैं, लेकिन अगर आप ये पत्थर कलेक्शंस की बात कर रही हैं तो इस तरह का मुझे एक शौक़ था बचपन में जो कि अब नहीं है, लेकिन बचपन में था, सिक्के जमा करने का।
अच्छा, सिक्के जमा करने का।
सिक्के जमा करने का, पुराने सिक्के जमा करने का शौक़ था मुझे।
अच्छा वैसे अच्छा कोइंसिडेंस है क्योंकि मेरे पास जो खबर है वो भी इसी से मिलती जुलती है कि सौ सा, साल से भी ज़्यादा पुराने सिक्के, यानी एक ऐसा शख्स था जिसको मुख्तलिफ़ तरह के मुख्तलिफ़ अदवार के मुख्तलिफ़ जगहों से सिक्के कलेक्ट करने का शौक़ था।
हम्म हम्म
तो इसी तरह उसके पास बीस हज़ार सिक्के थे और सौ साल पुराने ये सिक्के हैं।
अच्छा,
और इस शख्स की जब एक एक सदी पहले इस शख्स की डेथ हो गई तो उसका उसने ये वसीयत की कि एक साल पूरा एक सदी ये सिक्के, हाँ पूरी सदी ये सिक्के मौजूद रहे, यानी सौ साल, उसके बाद मेरे मरने के सौ साल के बाद इन सिक्कों को नीलामी के लिए पेश किया जाए।
मतलब एक सदी पुराने। अच्छा, सौ साल बाद,
ये उसकी एक वसीयत थी ना।
मतलब उसने सौ सौ साल पहले उसने वसीयत की कि सौ साल बाद इसको नीलाम किया जाए।
हाँ बिल्कुल।
वाह।
डेनमार्क का ये एक शहरी था जिसकी ये, ये ख्वाहिश थी और उसके जो सारे अब उसकी फैमिली आगे जो बख़ाल पोते कहा जाए, पोते पोतियाँ या व्हाटएवर जो भी उसके फैमिली मेम्बर्स थे, उन्होंने उसकी वसीयत को पूरा किया।
हम्म
और इस साल ख़ज़ां में उसके जो बीस हज़ार सिक्के थे उनको नीलामी के लिए पेश किया जाएगा, डिफरेंट तरह के जो सिक्के थे। और ये लॉर्ड्स एमल ब्रॉन डेयरी का कारोबार करता था और शौक़ का जिसे कहते हैं कोई मोल नहीं, तो उसने वो बीस हज़ार सिक्के जमा किए अपनी ज़िंदगी में। और उसके बाद जो उसकी वसीयत थी कि सौ साल पूरे हो जाएँ, अब उसको फौत हुए हुए सौ साल हो चुके हैं, एक सदी हो चुकी है।
हम्म
तो इस साल ख़ज़ां में उसके सिक्कों को नीलामी के लिए एक जो है वो नीलाम घर में पेश किया जाएगा। तो अगर आप भी डेनमार्क के रिहायशी हैं और आप जाना चाहते हैं, बिल्कुल
तो आ, पेश पेश किया जाएगा ताहिरा, इसकी कोई होगी कोई सौ साल के बाद वो सिक्कों की क्या अमाउंट बनेगी, कोई अंदाज़ा है आपको?
ये तो जाके वो उन, उनकी खूबसूरती को देखते हुए उनको जब जब लोग जाके देखेंगे, नीलामी के लिए पेश किया जाएगा तभी पता चलेगा। तो बहुत दफ़ा ऐसा होता है कि आप लोगों को शौक़ होता है जाके देखने का ऐसी चीज़ों, तो डेनमार्क के शहरी अगर चाहते हैं कि इस तरह से जाके एक्सप्लोर करें इतने पुराने सिक्कों को, अपने अपने शौक़ होते हैं, तो आप ज़रूर जाके देखिएगा।
वैसे मेरे हिसाब से वैसे मेरे हिसाब से ये मिलियन ऑफ पाउंड्स में इसकी नीलामी होगी मेरे ख्याल से, क्योंकि सौ साल पुरानी चीज़ है।
हाँ बिल्कुल ऐसे ही होगा। ये I think so कि कोई पचास साठ मिलियन पाउंड की अमाउंट ये अमाउंट ज़रूर होगी।
हाँ ज़रूर होगी मेरा ख्याल से, यूनिक चीज़ें।
इतनी पुरानी और यूनिक चीज़ें, आपको पता है कि यूनिक चीज़ों की वैल्यू बहुत ज़्यादा होती है। तो जी हाँ बिल्कुल।
तो जनाब अब हमने ये था हमारा आज का सेगमेंट और अब आपने हमें कमेंट करके कहाँ बताना है, ये हम हमेशा की तरह आपको बताते हैं कि हमारा ट्विटर अकाउंट है P S C A safe cities और हमारा फेसबुक अकाउंट है पंजाब Safe Cities. कोई भी आपने राय देनी हो, कोई भी चेंजेस चाहिए हो, कोई तहसील करनी हो, करेक्शन करनी हो, हम क्या बेहतर कर सकते हैं, ये चीज़ें बतानी हो तो आप हमें यहाँ जी सुनाए हैं।
क्योंकि आज हमने आपको कमेंट भी आपके सुनाया, आपके कमेंट हमारे लिए बहुत कीमती हैं।
बहुत कीमती हैं, बहुत ही ज़्यादा कीमती हैं, वैल्यूएबल हैं। तो आपने हमें कमेंट करके बताना है। ये था हमारा आज का मॉर्निंग शो। मिलेंगे आपसे नेक्स्ट मॉर्निंग शो में नई खबरों के साथ और एक नए मूड के साथ। तब तक के लिए मुझे और ताहिरा को इजाज़त दीजिए। अपना बहुत ख्याल रखिए। अल्लाह हाफ़िज़।
अल्लाह हाफ़िज़।